अगहन माह शुक्ल पक्ष की पंच में तिथि दिन मंगलवार गोधुली बेला में गोधुली मैंने गव माताएं जब चरकर और अपने जिवनिवास की ओर आती हैं धूल उड़ती है गोधुली बेला सुर्य भगवान अस्ताचल की और जाते हैं संध्याकाल उपस्थित होने को होती है वह बेला गोधुली बेला है इस समय बरात द्वाराचार के लिए पधारेगी यह महुरत तैं हुआ बड़ा कठीन है अब तो पूछना पड़ता है हो बेंड के बज़ेवाला है गोधुली बेला द्वार पूझा के महुरत नहीं पूछना पड़ता है बेंड कोने हो साड़े साथ बज़ेवाला उदूई जग बजाएगा तो आएगा आठ बज़े तो बज़े बरात आई दस बज़े बज़े चाओ कड़ी स्वागत सत्कार जलपान मिलना सब पहले के बुज़ूर्ग आज भी जो वज़ो अबरिद्भ लोग हैं वो कोई आवेचा है नहीं है और गोधुली बेला में बरात उठा देता हम एक विवाह महुत्सों में समलित हुए तो उनके दमाज जी नहीं आए लेट हो गए जाम में फसे होंगे विचारे आज कल तो देखे रहें वान बहुत है तो बच्चों ने पुछा पिता जी फूफा जी अभी नहीं आए कहें बिवाह फूफा जी का है कि हमरे लडिकन का है बरात ने कासी करिए बरात ने कासी वही द्वार पूजा चल गही थी कि फूफा जी समलित हुए चाब फूफो जी भी अभी आसी देर हो गई जाम में फस गए देर हो गई चार बार बोले तो बाभू जी बोले किसी ने आप से पूछा आप आए आपना अनंद करिये किसी एक वक्त के लिए समय को अतिरेक में नहीं डाला जा सकता है क्योंकि मुहूरत है और देखिए मुहूरतों का बड़ा महत्व है चाहे जब जो नहीं कर सकते आप श्री राम चरित मानस जी में तो गुस्वामी जी महूरत पर इतना गड़क हैं जो भी करते हैं महूरत से करते हैं सनातन की विधी है चाहे अपनी सुवधा से नहीं साइद से सुतार भला नचली सुतार से काम नचली शनिवार अभिवार को तो करने हैं मुहूरत नहीं है मुहूरत नहीं है तो उतपात खड़ा होता है जहां महुर्त का पालन होगा वहीं सुख, शान्ती, सम्रिद्धी देखिए बढ़ जाना अलग विशे है और जीवन में सुख और शान्ती उपस्तित होना एकदम अलग विशे है बढ़ने को तो चाहे जो कर लो सुख और शान्ती दूर खड़ी रहेगी एक सुत्र है, दर्शन करिए बहुत अच्छा सुत्र है जब तक व्यक्ति अंदर से संतुष्ट नहीं होगा तब तक वह बाहर से भी संतुष्ट नहीं हो सकता संतुष्टी अंदर का विशे है बाहर का विशे नहीं संतुष्टी चेहरे पर लिख के आती है अंदर से हम संतुष्ट होंगे कब जब हम सुति सम्मत सिध्धान्त विवार को जीने का भ्यास करेंगे चाहे जैसे ने बाहरी बदलाव के पहले अंदर का बदलाव अतियावश्यक है यदि हमारा अंदर नहीं बदला यदि को आना जाना करम लगा है कई लोग प्रशन करते हैं महराजी इसलाम में इसायत में पार्शी में लोग नहीं मानते हैं उनकी अलग बवस्था है यहां भी और वहां भी लेकिन हम आप सनातन धर में हमारी एकदम अलग बवस्था है हम शुति सम्मत जीवन जीते हैं हम दिमागी जीवन नहीं जीते हैं अब भगवान शुति से तु पालक है राम जी महरशी वालमी की बाबा कहते हैं शुति से तु पालक राम तुम जगदी शमाया ज्यानी जान जो स्रजत जगपालत रुखपाई करपाई दूसरे के बारे में चिंता नहीं करने, दूसरे का चिंतनी में नहीं करना है, अपने बारे में चिंता करनी, अपना ही चिंतन करना है